नामांकन दाखिल कर दिया है और आज से वैसे तो जीत का अभियान पहले से चल रहा है, आज से जीत का अभियान शुरू हो गया है।
किस तरह से देखते हैं, क्या अहम मुद्दे होने वाले हैं?
मुद्दे होने वाले हैं विकास, मूलभूत आवश्यकताएं। बीजेपी विकास की राजनीति करती है, कांग्रेस जो है वो रेवड़ी बांटने की राजनीति करती है। और छत्तीसगढ़ का अगर विकास हुआ है तो बीजेपी के पंद्रह साल में हुआ है। अगर देश का विकास हुआ और मोदी जी की योजनाएं नौ साल में जो उन्होंने लाई हैं और पिछले पाँच सालों में लाखों लोगों को छत्तीसगढ़ के प्रधानमंत्री आवास से मरहूम कर दिया गया, वंचित कर दिया गया। शुद्ध पेयजल की हर घर में नल लगने थे बहत्तर लाख घरों में, उससे लोगों को वंचित कर दिया गया। स्कूलों की बिल्डिंग नहीं बनाई गई, कॉलेजों की बिल्डिंग नहीं बनाई गई, शिक्षकों की भर्ती नहीं की गई। पीएससी घोटाले के माध्यम से छत्तीसगढ़ का 20 लाख नौजवान अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। उनके माँ बाप जमीन बेचकर, गहने बेचकर, पेट काटकर अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। आज उनमें कितनी निराशा है और ये हाई कोर्ट ने उसके ऊपर में रोक लगाई है। साबित हो गया है कि कांग्रेस की सरकार का एकमात्र काम है भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार। पैसे कमाना और अपने आकाओं को खुश करना, अपनी कुर्सी बचाए रखना, उनका काम जनता की सेवा करना नहीं है। वो सत्ता में आते हैं तो खुद के लिए आते हैं और अपने आकाओं के लिए आते हैं, जनता के लिए नहीं आते हैं। जनता इसका जवाब देगी। मैं तो ये मानता हूँ कि हर चुनाव में जो लड़ाई होती है वो कांग्रेस से होती है और कांग्रेस के पास में कोई स्थायी प्रत्याशी नहीं है, हर बार नया प्रत्याशी। तो जनता जो है उनकी सेवा जो लगातार कर रहा है उसका साथ देगी। नया आदमी आज आया है, कल भाग जाएगा, तो उसका साथ थोड़ी देने वाली है।